क्या कभी आप इस तरह से बना है बर्फी जो बहुत ही टेश्टी और यम्मी बनने वाला है और आप देखके बता सकते हैं कि यह क्या चीज़ से बना हुआ है आपको भी यकिन नहीं होगा कि इसे बनाना सच में इतना असान हो सकता है बिडाउट मावा बिडाउट दूद आप इसे बना के रेडि कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे हैं हेलो फ्रेंड मैं प्रियंका आपरींका डीसे वीटूब चनल में आपका बहुत बहुत स्वागर था आप्लोब को दिल से सुक्रादा मुझे इतना पYार सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपोर्टेंट टाइम देखें मेरा वीडियो दिखने के लिए और यह बहुत ही टेस्टी बर्फी बनाए तो चले देखते इसे बनाना कैसे इसे बनाने के लिए हमें लेना है रावा जी हां सूजी आपको बिल्कुल बारी क्यों वाली सूजी नहीं तो कोई बात नहीं आपको कोटोरी या कॉप सेट कर लीजिए उसे 200 या 200 ग्राम सूजी ले लीजिए मिक्सी के जार में डालकर इसको दोसे तीन बर चला लीजिए उसके बाद आपको लेना है चार बड़े चमच घी घी या बटर कुछ भी अपले सकते हैं या खुसबू आने लगेगा तो इससे ज्यादा बिल्कुल आपको बेसन को नहीं भूना है तो इसमें सूजी डाल देंगे जो सीजी को हम पीसके रखे थे और इसको भी अच्छे से भून लेंगे और यह देखिए हमारा घी में जाने के बाद सूजी बिल्कुल फूल गया और उसका हलका साब को कलर भी चेंज आएगा और उसका खुसबू भी कुछ अलग आने लगता है और यह बर्फी इतना टेस्टी और इमी बनता है कि आप खुदी खाके नहीं बता सकते हैं कि इसमें मावा नहीं डाला हुआ है क्योंकि यह लगे गई नहीं कि आप इसे रावा बर्फी बनाये हुए क्योंकि हम लोग सूजी को बिल्कुल बारिक कर देते हैं और खाने कबाद ने इसका हलका सा दरदरा सा जो हमारे मुह में आता है तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी और एमी लगता है एक बड़ जरूर इस तरह से रावा बर्फी ट्राइगा और बनाना बिल्कुल असान है और जो चीज हम इसमें बता रहें डालने के लिए वह सारा आपकी किचन में अबलेबल होता है तो यह हमारा सूजी जो है बिल्कुल अच्छे से भून गया आप देख सकते हैं पहले को कोडिंग और बहुत ही अच्छे से फूल भी गया है पर आप लोग आपको मुझे एक सिकायत है आप लोग से कि आप लोग मेरे वीडियो को देखते हैं पर चालों को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज गाइस ऐसा मत करिए और वीडियो पसंद थोड़ा से भी आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए फ्रेंड औ अपना दीजिए liquor और अपना टाम लेकालके मेरा वीडियो मुझे आप लोग पाष टाइम नहीं होता है फिर फीर आप लोग मेरा वीडियो देखने वी दिल से सुक्रिया धा यहां ऑद हम फटा देते हैं और अब बताते हैं चास्नी आप आम बनाना है चासनी नोए कि वे Si पानी डालेंगे और इसका में तार वाला चासनी नहीं बनाना है कैसा चासनी बनाना है चलिए वह दिखाते हैं पहले इसको मेडियम प्लेम पे अच्छे से चीनी को मेल्ट होने दीजिए और मेल्ट होने के बाद कुछी इस तरह से आपको चीनी दिखेगा आपको इसको हाथो 4 बिचए बीच लेके यह दिखार हैं आपको यह लें तार नहीं बन रहा है बस हलका सबंड रहा है बिलकूल ऐसी तरह से चाहिए तो यह चिप चिपा चास्नी नहीं बना ना है और इसमें गती हिया अपright छैसनी हमें कमाड़ सकते बात乾 MAN के फ्लेम को लो रखेंगे अब चाहएं, तो बिलकुल बंद करके सनेटां sydney डाल सकते और फ्लेम को मिक्स कर लेऊं और पैन को छोड़ने तक पका लेना को ज्यादा नहीं बस दो मिनट के लिए पकाना इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाएंगे लो फ्लेम पे पकाएंगे और यह देखिएगा पैन को छोड़ने लगेगा बिल्कुल ठीक हो जाएगा और ऐसे कैसे पता चलेगा है कि हमारा जो बरफी वह जमेगा वह भी अच्छा लगता और आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन भी मिलता है तो मुझे मोटिवेट करने के लिए ठीर सारे प्यारे प्यारे कोमेंट करिएगा और यह देखिए हमारा जो बरफी यह बिल्कुल जमने के लिए रेडी हो गया है तो चले इसको आपको चेक कर प्लेट लेजिए उसको पहले घी से ग्रीस कर लीजिए और इसके बाद यह सारा जो मिसरन बनाके रखे हैं उसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसको हलका सब ठंडा होने दीजिए तुरंती जम जाता है ज्यादा दिर तक आपको ठंडा भी नहीं करना पड़ेगा कैसे इसको डेखुलेट करना चाहते हैं उस तरीके से गड़ सकते हैं पर इसमें थोड़ा से पिष्टा का तरन डाल दे रहें और यह बिल्कुल जाए तो इसमें अब हम कट लगा ले आप इसको स्क्वाइर से देना चालते हैं चरकोर में करना चाहते हैं या आपको अज़ भूल जाता है और यह देखे इसका पीस देखे कितना लाजीज लग रहा है देखके ही आपको समझ में आ गया होगा कि यह बर्फी कितना लाजीज बनने वाला है तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कितना असान था और आप आज के रेस्पी कैसा लगा मुझे कोमेंट करके ज और मुँ में जाते ही यह गूल जाएगा और बनाना बिल्कुल असान है तो एक बड़ ट्राइ जरूर करिएगा और कैसा लगा यह रेस्पी मुझे बताना बिल्कुल भी न बुलियागा मिलते हैं इसी तरह से एक और नए रेस्पी के साथ तब चलिए इसको टेस्ट करते ह हैं कि यह टेस्ट में बर्फी कैसा बना हुआ है और इसे बनाना तो बिल्कुल असान है आप तो यह रेस्पी देखके समझी गया होंगे कि जट पट बना सकते हैं ज्यादा कुछ इसमें लगता भी नहीं है घर के सारे समान से यह बनके रेडी हो जाता है